बहुत बार आपको जीवन में ऐसा लगता होगा कि मेरे साथ ही जीवन में परिशानिया क्यों चलती रहती है, मेरे उपर ही इतनी सारी समस्याइं क्यों आती रहती है, या लोग सिर्फ मुझे ही इतना भला बुरा क्यों कहते रहते हैं, और उसी करण आप बहुत जादा तो वो अपने गुरुजी के पास गया इस समस्या का समधान मांगने के लिए गुरुजी से कहा कि गुरुजी मैं तो बड़ा परिशान हो गया हूँ जितने भी लोग मुझे मिलते हैं वो मेरी ही गल्तिया निकालते रहते हैं मेरी ही बुराया करते रहते हैं मेरे बारे में ही भली और बुरी बाते करते रहते हैं तो वो लड़का बहुत जादा परिशान था और गुरुजी से समधान मागने लगा गुरुजी मुस्कुराए और कहा कि इधर आओ और मेरे पास बैठो वो लड़का उनके पास बैठा और गुरुजी ने उसे एक ग्लास पानी दिया और साथ ही साथ एक मुठी नमक भी दे दिया और कहा कि इस नमक को इस ग्लास में डाल दो उस लड़के ने ऐसा ही किया एक मुठी नमक लिया और पूरा का पूरा उस ग्लास में डाल दिया लेकिन अब गुरुजी ने कहा कि इस ग्लास को उठाओ और पूरा का पूरा पानी पी लो उस लड़के ने गुरुजी की तरफ शंका से देखा कि मरवाएंगे क्या, ये क्या कह रहे हैं इतना खारा पानी मैं कैसे पी सकता हूं लेकिन उस ने कुछ कहा नहीं उस ग्लास को उठाया और जैसे ही उस ने उस ग्लास को मुह से लगाया एक गुटी पिया लेकिन वो पी नहीं पाया पूरा का पूरा पानी मुह से बाहर निकाल दिया उस लड़के ने बहुत ही गंदा सा मूँ बनाते हुए गुरूजी की तरफ देखा कि ये गुरूजी ने क्या कर दिया लेकिन गुरूजी ने एक शबद भी नहीं कहा गुरूजी ने कहा कि उठो और मेरे साथ जरने की और चलो लड़का बात मान गया वो उठा और अब गुरुजी ने फिर से उस लड़के को एक मुठी में नमक दिया और कहा कि इस नमक को जहरने में डाल दो उस लड़के ने एक मुठी नमक लिया और जहरने में डाल दिया गुरुजी ने कहा कि अब तुम इसका पानी पियो उस लड़के ने उस जहरने का पानी पिया और गुरुजी ने पूछा कि अब मुझे बताओ कि दोनों पानी में क्या अंतर था लड़के ने कहा कि आश्रमें जो पानी आपने मुझे पिलाया था वो बहुत जादा कड़वा था लेकिन यहाँ पर जो मैंने पानी पिया वो बहुत ही जादा मीठा था गुरुजी ने समझाया कि बस यही बात तुम्हें अपने जीवन में समझनी होगी कि नमक एक मुठी ही है अब यह तुम्हारे उपर डिपैंड करता है कि तुम उसे ग्लास में डालना चाहते हो या फिर जरने में तुम अपने आपको एक ग्लास पानी बनाना चाहते हो या फिर एक जरना बनाना चाहते हो तुम अपनी सोच को एक ग्लास में लिमिट करना चाहते हो या फिर एक जरने की तरह विशाल बनाना चाहते हो लड़का इस बात को पूरी तरीके से समझ चुका था क्या आपको समझ में आया? कई बार हम सब भी अपने जीवन में बहुती लिमिटेड सोच रखकर और पॉजिटिव अपरोच ना रखकर अपने जीवन को बहुती जादा लिमिटेड बनाने लगते हैं हमें हर वेक्ती में बुराई नजर आती है, हर वेक्ती में कमजोरी नजर आती है, और यदि कोई वेक्ती हमारी भलाई के लिए भी थोड़ा कुछ कह देता है, तो हमें वो वेक्ती नेगेटिव नजर आता है, हमें लगता है कि पूरी की पूरी दुनिया सिर्फ हमारे ही इससे आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि आपको पता है कि आप कैसे इंसान है यदि आप एक गलत इंसान है यदि आप गलतिया करते हैं तो आपको उन गलतियों को सुधारना चाहिए यदि कोई विक्ति आपकी वो गलतिया आपको बताता है तो आपको बिल्कुल भी पीछे नहीं अटना चाहिए खुले दिल से उन गलतियों को स्विकार करना चाहिए लेकिन वे वज़ाए यदि कोई विक्ती आपकी गलतिया निकाल रहा है आपको बुरा कह रहा है या फिर आपको ताने मार रहा है तो आपको इससे कोई फर्क भी नहीं पढ़ना चाहे क्योंकि आपको पता है कि आप कैसे इंसान है तो अगली बार यदि आपको कोई विक्ती बुरा कहता है ताना मारता है या फिर आपकी बुराईय गिनाता है तो बिल्कुल इस वीडियो को फिर से देखिएगा और सोचीगा कि वो सिर्फ एक मूठी नमक है आपको उसे गलास में डालना है या फिर जरने में डालना है ये आप पर निर्भर करता है